Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ
बहुत ही टेस्टी modak की रेसिपी। तो अभी गणेश चतुर्थी आने वाली है और गणेश जी का प्रिय भोग modak है। तो ये गणेश चतुर्थी सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं बल्कि देश के सभी जगहों पे काफ़ी धूमधाम से मनाई जाती है और गणपति बप्पा को भोग में modak बना के चढ़ाए जाते हैं। अलग-अलग तरह के modak बनाए जाते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो आज मैं आपके साथ besan modak की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है, आधी कटोरी लिया है मिल्क पाउडर। तो बेसन को छन्नी में छान लेंगे ताकि इसमें जो गुठलियाँ वगैरह है वो निकल जाएंगी। साथ ही बरसात में कभी-कभी बेसन और सूजी में कीड़े भी हो जाते हैं, तो इसलिए भी छान लेना चाहिए। तो यहाँ पे आधी कटोरी हमने चीनी लिया है, एक कटोरी बेसन के लिए आधी कटोरी चीनी, इसका पाउडर बना लेंगे। और एक स्टफिंग तैयार कर रहे हैं हम इसमें डालने के लिए modak में। दो चम्मच नारियल का पाउडर, छः सात काजू, छः सात बादाम लिया है हमने, दो छोटी इलायची, तो इलायची का छिलका हटा देंगे, सिर्फ हम दाने डालेंगे और छिलका को हम चाय में यूज कर लेंगे। साथ ही इसमें मिठास के लिए आप चाहें तो चीनी डाल सकते हैं या फिर गुड़ डाल सकते हैं, हनी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ। गुड़ का पाउडर आसानी से मिल जाता है मार्केट में। तो दो चम्मच गुड़ का पाउडर हमने डाला। तो ये देखिए अच्छे से जो है पाउडर बन गया है। तो यहाँ पे हमने एकदम बारीक कटे हुए पिस्ता और थोड़े से बादाम डाल रही हूँ और इसे मतलब थोड़ा सा मिक्स हो जाए उसके लिए दो चम्मच यहाँ पे हम दूध डाल रहे हैं। आप चाहें तो मलाई भी डाल सकते हैं। यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो है इसका मतलब छोटे-छोटे से बॉल्स बन जाए। तो काफ़ी सूखा है तो बस ज़्यादा नहीं, बस दो तीन चम्मच दूध डाल के इसे मिक्स करेंगे और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये। आप चाहें तो मतलब कंडेंस मिल्क वगैरह अगर डालते हैं तो फिर आपको अलग से दूध डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये देखिए छोटे-छोटे से एकदम बॉल्स बनाए। आप इसकी जगह ना आप खोया वगैरह भी ले सकते हैं स्टफिंग के लिए। तो चलिए अब हम बेसन भून लेंगे। तो एक पैन में हमने दो बड़े चम्मच घी डाला है। घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें बेसन डाल के भुनेंगे। तो बेसन को भुनने में थोड़ा टाइम लगता है, तो लो फ्लेम पे हम आराम से बेसन को भुनेंगे और लगातार चलाते हुए भुनेंगे, इसे छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो कलर इसका चेंज नहीं करना है, पर इसे अच्छे से भुनने है, मतलब आपको ना बारह से पंद्रह मिनट लग जाएंगे बेसन को भुनने में। तो धीमी आंच पे भुनिएगा। यहाँ पे घी कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा घी और डाला है। तो इसे अच्छे से भुनना है। जब बेसन की बहुत ही अच्छी सी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगे तब तक हमें भुनना है, तभी ये modak जो है अच्छा बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे बेसन बहुत ही अच्छे से भुन गया है, आपको देख मतलब दिख रहा होगा वीडियो में। तो अब हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर और चीनी वगैरह सारा कुछ डाल के इसमें हम मिक्स करेंगे।
तो बेसन को भुनने में आप हड़बड़ी मत करिएगा और इसे मतलब हाई फ्लेम पे भी मत भुनिएगा, वरना कलर चेंज हो जाएगा, लेकिन बेसन अच्छे से भुनेगा नहीं। तो लो फ्लेम पे ही बेसन को भुनिएगा। तो ये मिल्क पाउडर डाल देंगे, इसे मिक्स करेंगे और साथ ही हम चीनी का पाउडर भी डाल देंगे। तो चीनी का पाउडर डालने से अच्छे से तुरंत से मिक्स हो जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा हमने फूड कलर डाला, केसर येलो कलर डाला है, इससे ना अच्छा सा कलर आ जाएगा। साथ ही हमने यहाँ पे दो तीन चम्मच दूध भी डाला है। तो फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि कलर से तो मतलब टेस्ट चेंज नहीं होता, मतलब मतलब कलर से थोड़ा सा जो भी मिठाई बनाते हैं वो देखने में सुंदर हो जाता है, बस इसलिए हम लोग कलर डालते हैं। तो आपकी मर्ज़ी, आप डालें या फिर नहीं भी डाल सकते हैं, या फिर फूड कलर की जगह आप थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर तो सबके घर में होती है। तो ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ा सा ड्राई होने तक हम यहाँ पे इसे मिक्स करेंगे। तो फूड कलर से बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाता है, इसलिए सिर्फ कलर डालते हैं। तो ये देखिए सारी जो हमारा बैटर है बेसन वाला सब इकट्ठा होने लगा है, एक जगह गाढ़ा होने लगा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, काजू बादाम वगैरह जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और अभी ये गर्म है, थोड़ी देर में ही अच्छे से सेट हो जाएगा। इसे पैन में थोड़ी देर छोड़ देंगे, उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हमारा गैस हमने बंद कर दिया है और यहाँ पे ये जो हमारा बेसन है बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो चलिए अब modak बना लेते हैं। तो ये modak बनाने के लिए मेरे पास मोल्ड है, इसमें थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि ये modak जो है आसानी से निकल जाए। उसके बाद जो ये बेसन है इसे हम डालेंगे। तो शुरू में जब ये थोड़ा गर्म रहता है बेसन, उस समय थोड़ा सा आपको लगेगा कि मतलब गीला गीला टाइप का, लेकिन अच्छे से सेट हो जाता है तो बहुत ही अच्छा सा टेस्टी सा एकदम मार्केट वाला जो बेसन का बर्फ़ी लगता है एकदम वही टेस्ट आएगा आपको। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इस modak को बना के देखिएगा। और सिर्फ modak ही नहीं, आप जैसे लड्डू जैसा इसे बना सकते हैं या फिर इसे जमा के बर्फ़ी जैसा भी बना सकते हैं। और जो स्टफिंग है उसे हम यहाँ पे ऐसे बीच में डाल देंगे। तो इस आप चाहें तो स्टफिंग आप अपनी पसंद से कुछ और भी बना सकते हैं, पर ये मतलब बहुत ही अच्छा लगता है बेसन और इसका नारियल पाउडर वगैरह डाल के। बहुत ही मतलब कुछ सम, ये सारे सामान तो घर में होते ही हैं, बेसन चीनी वगैरह। सिर्फ आपको नारियल पाउडर अगर नहीं है तो वही लाना पड़ेगा, वरना बेसन चीनी घी तो सबके घर में होता है। तो ये देखिए हमारा बहुत प्यारा सा बहुत ही टेस्टी सा ये modak बन के तैयार है। देखने में बहुत ही खूबसूरत है। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता की कतरन वगैरह लगा दीजिए, या फिर आप चाहें तो बनाते वक्त ही मोल्ड में पहले आप थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए, उसके बाद ये बेसन डालिए। ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से चिपक जाते हैं तो देखने में सुंदर लगता है। तो हमारे इसी तरीके से आप सारे modak को बना लीजिए। तो गणेश भगवान के लिए बहुत ही प्यारा सा टेस्टी सा हमारा बेसन का modak बन के तैयार है। आपको रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ट्राई करिएगा। ट्राई करके हमें बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगर आपकी रेसिपी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Bye bye.